प्यारे विद्यार्थियों, एग्जाम की डेट आ चुकी है, टाइम टेबल आ चुका है, घबराहट हो रही है, कैसे करें, कैसे लेकर आए 90 प्लस मार्क्स। घबराने की बात नहीं है, मैं लेकर आई हूं कुछ ऐसे टिप्स जिससे आप 90 प्लस Score कर सकेंगे। देखिए, सबसे पहला काम आपको क्या करना है, आपको यह ध्यान रखना है सिलेबस क्या है। सिलेबस का मतलब 12 चैप्टर है, वह नहीं कह रही, यह कह रही हूं कौन सा चैप्टर कितने नंबर का है, यह आपको जरूर ध्यान होना चाहिए। कौन कौन से चैप्टर जो है आपके 7 नंबर के आ रहे हैं, जैसे कि चैप्टर नंबर 4 है जिसका नाम है विचारक विश्वास इमारतें वाला। विचारक विश्वास इमारतों वाला चैप्टर चार नंबर आपका 7 नंबर का आ रहा है। इसके बाद में सेकंड बुक की बात करें तो भक्ति सूफी परंपरा वाला चैप्टर जो है आपके 7 नंबर का आ रहा है। आपको ध्यान में रखना है गांधी जी वाला चैप्टर हमेशा ज्यादा नंबर वाला रहा है और अभी भी ज्यादा नंबर वाला आ रहा है, तो इस चैप्टर को सबसे पहले अच्छे से तैयार कर लो। कौन कौन से क्वेश्चन तैयार करो, किस तरीके से तैयार करो, यह भी ध्यान रखना है। जिसमें निबंधात्मक आ रहे हैं, दीर्घ आ रहे हैं, तो उसको दीर्घ और निबंधात्मक ही पढ़ने हैं। जिसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आ रहे हैं उसमें आपको बड़ा बड़ा याद नहीं करना है। सबसे पहले 7 नंबर वाले चैप्टर जो है उसको बिल्कुल अलग रख लो। इसके बाद पढ़ाई शुरू करते हैं हम फर्स्ट डे। आपके पास 2-3 दिन है एग्जाम के और आपको पढ़ाई शुरू करनी, कैसे करोगे? तो सबसे पहला काम ये करो, अपना कॉन्फिडेंस एकदम बढ़िया मजबूत बना लो। वह कैसे बनेगा? कुछ चैप्टर तो ऐसे होंगे जो आपको बहुत अच्छे से आते होंगे। पहला चैप्टर ईंटें मन के अस्थियां है, राजा किसान नगर है, बंधुत्व जाति वर्ग है, बिल्कुल इजी चैप्टर है जिसमें आपको बहुत मजा आए पढ़ने में, उसको पहले पढ़ लो। छह छह नंबर के सारे चैप्टर हैं, तो मान लो 4 चैप्टर जो आपने पहले तैयार कर लिए आपको बहुत इजी लगते थे, और इस प्रकार से अब आपके जो ये नंबर तो फिक्स हो गए कि मैडम भाई ये तो पक्के याद है। इससे मन एकदम बढ़िया हो गया और अब एकदम जोश जुनून के साथ आप आगे वाले चैप्टर भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको अपना टाइम टेबल सेट करना है, सबसे इंपॉर्टेंट है अपना टाइम टेबल सेट करो। आप अगर सुबह अच्छा से पढ़ सकते हो सुबह पढ़ो, ये नहीं कि सुबह उठ नहीं पा रहे हो और रोज अलार्म लगा रहे हो सुबह उठने का और वह भी टाइम वेस्ट कर रहे हो, रात को भी नहीं पढ़ रहे हो। रात को मजा आता है तो रात को पढ़ लो, दोपहर में पढ़ सकते हो दोपहर में पढ़ लो, जब अच्छा लगे जब मन करे तब पढ़ो, दिन भर पढ़ो, थोड़ा थोड़ा बीच में ब्रेक लो, थोड़ा थोड़ा सा कुछ खाते पीते रहो ताकि एनर्जी बनी रहे, थोड़ा सा एक्सरसाइज करते रहो, थोड़ा सा भगवान को भी याद कर लिया करो। 2 मिनट अगर हम भगवान के सामने हाथ जोड़ते हैं बहुत अच्छी एनर्जी आती है, पूरा दिन बहुत अच्छा आपका बीतता है। अब बात करते हैं सबसे मेन चीज जो है आपको यह ध्यान रखनी है, प्रीवियस ईयर्स पेपर्स जो है वह करने कहां से करोगे? तो प्रैक्टिस क्लासेस मैंने जो ली थी उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस जो है लास्ट ईयर के करवाए। अभी Utkarsh Online Tuition पर यूट्यूब पर मां मैराथन क्लास ली थी, उसमें खूब सारे क्वेश्चंस है, उनको पढ़ लो। प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पढ़कर ही दीर्घ और निबंधात्मक तैयार करने बहुत इंपॉर्टेंट बात है।
उनसे बाहर बहुत ही कम जाते हैं। ज्यादातर जो निबंधात्मक क्वेश्चन है वह आपके प्रीवियस ईयर्स में से ही पूछ लेते हैं, तो उसकी तैयारी करो। सबसे मेन बात आ जाती है अब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। इस बार सरकार ने चाहे कोई भी बोर्ड हो, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की भरमार कर दी है। बहुत सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आ रहे हैं, चाहे अति लघु में आ रहे हैं, चाहे ऑब्जेक्टिव में पूछ रहे हैं, चाहे फिलअप के रूप में पूछ रहे हैं। तो बहुत सारे इस तरीके के क्वेश्चन तैयार करो, बार बार उनको करोगे तो अच्छे से उनकी तैयारी हो जाएगी। मैप वर्क पांच नंबर बिल्कुल इजीली आपके आ जाएंगे। सबसे इंपॉर्टेंट फर्स्ट चैप्टर में से मैप वर्क आता है, अठारह सौ सत्तावन में से आ जाता है, गांधी जी में से आ जाता है, चंपारण कहाँ है, खेड़ा कहाँ है, राखीगढ़ी कहाँ है, कालीबंगा कहाँ है, लोथल कहाँ है। तो इस तरीके से आपको यह मैप वर्क जो है जरूर जरूर कर लेना है, जिससे आपके अच्छे नंबर आ जाएंगे। अब बात करते हैं एग्जाम में लिखने के समय। यह तो पूरी तैयारी की बात हो गई, कैसे तैयारी करें। दो दिन में भी आप बहुत अच्छे नंबर ला सकते हो। आपने चैप्टर थोड़ा बहुत तो कभी ना कभी पढ़ा ही है, रिवीजन जरूर करना, यह एक चीज जरूर याद रखना। सारे चैप्टर कर लिए आपने दो दिन में, एक दिन में पूरा रिवीजन कर रखना। ऐसे नहीं कि तीन दिन में टाइम टेबल को बनाकर रखो, टाइम टेबल ऐसा सेट करना कि दो ही दिन में पूरा कोर्स हो जाए और तीसरे दिन में आपको रिवीजन का समय मिल जाए। छह छह चैप्टर आपको कर लेने हैं एक एक दिन में, तो इजीली तीन दिन में आपका कोर्स जो है वह पूरा हो जाएगा। अब बात करते हैं एग्जाम में लिखने की। तो एग्जाम में सबसे पहला क्वेश्चन आप उठा रहे हो तो लिखो उत्तर वन, क्वेश्चन नंबर वन का आप लिख रहे हो उत्तर वन, और इसमें number one, number two, number three जो आपके आ रहे हैं क्वेश्चन उस हिसाब से लिखते चले जाओ। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पांच मिनट से ज्यादा नहीं देना है, अति लघु में पांच मिनट से ज्यादा नहीं देना है। अगर कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो पेपर पर पेंसिल से गोला लगाकर रख दो ताकि भूल नहीं जाओ, और उसके लिए जगह छोड़ देना, याद आएगा तब लिख लेंगे, बाद में भूल गए पता चला, ऐसा नहीं होना चाहिए। कम से कम पांच से सात मिनट पहले पेपर कर लेना। पेपर को देखना जरूरी है, कहीं कुछ छोड़कर तो आगे नहीं बढ़े, और सभी को सीक्वेंस से करना बहुत जरूरी है। इसी के साथ जैसे ही क्वेश्चन खत्म होता है एक लाइन छोड़ दो इस प्रकार से, ताकि क्वेश्चन को एग्जामिनर को चेक करने में बहुत आसानी रहे। अब बात करते मेन दीर्घ और निबंधात्मक को कैसे लिखकर आओगे। दीर्घ और निबंधात्मक क्वेश्चन के अंदर आपको हेडिंग जरूर लगाना है, हेडिंग जरूर लगाकर लिखोगे और उसके नीचे अंडरलाइन कर लेना, थोड़ी सी जगह छोड़ देना। निबंधात्मक में भी आपको हेडिंग लगाना है। अब क्वेश्चन याद कैसे करना है, पूरा पढ़ रहे हो रट्टा लगाए जा रहे हो, ऐसा नहीं करना है। हेडिंग हेडिंग अच्छे से याद कर लो, थोड़ा सा अपनी भाषा में लिख देना, पूरी की पूरी एनसीईआरटी जेरोक्स करके आने की आवश्यकता नहीं है। तो आपको जो ये निबंधात्मक प्रश्न लिखोगे उसमें हेडिंग बनाकर लिखने हैं और हेडिंग को अच्छे से याद कर लेना है। राइटिंग अच्छी करनी है, राइटिंग सुंदर नहीं है तो थोड़ा थोड़ा गैप छोड़कर लिखना, थोड़ा सा गैप होता है तो पढ़ने में अच्छे से आ जाता है। इस प्रकार से पूरा अच्छे से तैयारी से अगर एग्जाम दोगे और रिवाइज करोगे, याद करोगे तो 90 प्लस आने से कोई भी आपको नहीं रोक सकता। कॉन्फिडेंस बहुत जरूरी है, कॉन्फिडेंस लेकर आओ, तीन चार चैप्टर याद करते ही कॉन्फिडेंस आ जाएगा।
और एकदम बढ़िया से पेपर करना। भगवान को हाथ जोड़कर एग्जाम देने जाना, रोज सवेरे दो मिनट भगवान को याद करने से भी हमारा पढ़ाई जो है वो बहुत अच्छी होती है। थोड़ा थोड़ा सा ब्रेक भी लेना है, नींद भी अच्छी लेनी है, पर इसका मतलब ये नहीं है आठ दस घंटे सो रहे हो, नहीं, छह से सात घंटे काफी है। अभी एग्जाम का समय है तो थोड़ा सा एनर्जेटिक बनो, अच्छे से पढ़ाई करो और अच्छे से एग्जाम लिख कर आना। आपकी तैयारी को चार चांद लगाने के लिए उत्कर्ष लेकर आया है ऑनलाइन ट्यूशन के एकेडमिक सेशन चौबीस पच्चीस के लिए एक Early Bird Offer. क्या है Early Bird Offer? यह है प्रत्येक कक्षा के प्रथम 5000 विद्यार्थियों को दिया जा रहा है विशेष Discount. अगर आप सिक्स से एट तक के स्टूडेंट हैं तो मात्र अठारह सौ रुपए में, नाइन्थ टेंथ के स्टूडेंट हैं तो तीन हजार और इलेवेंथ ट्वेल्थ के आर्ट्स, कॉमर्स या साइंस, हिंदी मीडियम या इंग्लिश मीडियम, कोई भी मीडियम के स्टूडेंट है तो मात्र पैंतीस सौ रुपए में दिया जा रहा है आपको फुल कोर्स, जिसमें आपको रेगुलर क्लासेस मिलने वाली है। तो इस Early Bird Offer का फायदा उठाइए, लेकिन ध्यान रखना है यह सीमित समय के लिए है और सिर्फ सबसे पहले आने वाले पांच हजार विद्यार्थियों के लिए है। Thank you very much.